तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम सिखेंगे कि आप धेला पकड़ किस तरह से खेल सकते हैं उससे पहले मैं जो कलर्स बोलूँगा मैं उसके नाम आपको दिखायता हूँ पहले हाड जिसको लालपन बोलेंगे फिर डायमंड इट इस पेट को काला पान और कलब याने कि पेड़ी तो ये सारे कार्ड मेरा हाथ में हैं 52 कार्डस है तो सबसे पहले हम इसे शफल कर देंगे और düşünैने के बाद हम इसे छारों लोगों को देंगे इसमें यह रूल होता है कि दोस्तों जो आप जो सामने की तरब बेढ़ा है वह और मैं 1-ски टीम है वह बाकी दो अलग ट चाम भी लिखा है यहां पर दिख सकते हैं A, मतलब A को में दूँगा 5 कार्ड, उसके बाद B को, C को और D, D में खुदू, उसके बाद 4-4 कार्ड दो बार देंगे, तो इस तरह से हर इंसन के पास 13 कार्ड होंगे, यानि कि 13 कार्ड, यहां पर जब 5 कार्ड में दूँगा A को, तो ए 5 कार्ड को देखेगा, और देखने के बाद वो एक कर्ड बोलेगा, यहां पर कर्ड या तूरूप वह पत्ता होता है, या वह कार्ड होता है, इसके लिए मैं एक एक जाम्बल से दिखा तो मानली जी कि चीड़ी की चाले, चीड़ी का किसी ने इका या बाश्या फेक कि किसी ने अगर आपके तूरूप से बड़ा पत्ता चल दिया है, और वो भी तूरूप है, तो हैंड फिर उसका हो जाएगा, तो दोस्तों आप गेम में जिसे जिसे आगी बढ़ेंगे, आपको तूरूप या फिर ट्रम्ट का कॉंसेप्ट और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा, यहाँ पर जो प्लेयर ए था, उसने इट या फिर डायमंड को अपना तूरूप घोसित किया है, तो मैं सारे कार्ड और भी डिस्ट्रिबूट कर देता हूँ, चार्चर करके, तो मैं दो बार चार्चर कार्ड देता हूँ, तो यह सारे कार्ड मेरा लिए है, धीर धीर में इसे उपन करूँगा, तो इनको मैं उठा लेता हूँ, और मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि मैं किस कार्ड को किस नाम से जानता हूँ, इसको मैं देला बोलता हूँ, यह छक्का है, यह गुलाम है, उसके बाद बाश्या, इक्का, तो दोस्तों, मैं इने सबसे पहले कलर के एकोर्डिंग जमा लूँगा, और साथ में जो भी कार्ड की वेल्यू है, उसे बढ़ते वए क्रम में रख लूँगा, जिससे कि मैं आपको एक्सामपल के लिए लिखाता हूँ, तो मैंने इट को अलग कर लिया है, इट में आप देख पारे कि पहले बेगम है, फिर बाश्या है, फिर इका, मतलब बेगम छोटा है, बाश्या उससे बढ़ा है, और इका सबसे बढ़ा है, तो ये सारे कार्ड मैंने एक तरफ कर लिये है, उसके बाद सबसे लेफ्ट में आप देख पारे कि मैंने लाल पान का सब एक जो कि तीनों ही बड़े है यानि कि अगर मैं इनको चलूंगा तो यह जो हेंड है वो मेरे ही होंगे और यह गेम दोस्तों थोड़ा स्लो चलेगा यहाँ पर चाल शुरू होती है तीन से तीरी से उसके बाद दोस्तों मेरा जो पार्टनर है उसने चला है गुलाम तो दोस्तों मेरा जो अपोजिट टीम है उसने भी चल दिया है कार्ड और वो कार्ड है बेगम दोस्तों यहाँ पर आप देखिए आप में अब्सर्विशन काम हैगा मेरे पास एक धेला था जो काला पान का था तो मैं उसको चल सकता था और यह मेरे पास आजाता लेकिन उसन रखना है ताकि यह गैम आप जीज सके मैं आपको एको रूल बता देता हूँ कि समें अगर आप 7 लगातार हैंड बना लेते है तो आप जीत जाएंगे या फिर आप 4 टेन को पकड़ लेते तो आप जीत जाएंगे यह दो रूल होते हैं अब उसने चला है दुर्री या लाड हो और बी के पास छोटा हो जो मेरा यह पार्टनर है तो में यह को लॉस होगा जिसे कि A ने चला है गुलाम अब B की बारी है B ने चला है 3 तो ये सर जो है या फिर हैंड जो है ये A का बनाए तो जिसका सर बनेगा या हैंड बनेगा चाल उसी की होगी यहाँ पर A चलेगा वापस से तो A ने चला है चीडी का छक्का चाल B की है B जो मेरा पार्टनर है उसने चला है बाश्या चीडी का तो यहाँ पर अगर C छोटा पता चलता है तो मैं चीडी का देला चल सकता था यहाँ पर तो वो हमारा हो जाता लेकिन चूकी मेरा पास तो चीडी का देला है ही ने तो मैंने यहाँ पर नेहला चल दिया है जो मेरे पास छोड़ा पता है क्योंकि यह चूकि मेरा ही बन रहा है हैंड तो मुझे बड़ा चलने से कोई मतलब नहीं है और मेरा लॉस ही होगा इसमें क्योंकि जो बाश्चा था वो मेरे पार्टनर कही था दोस्तों यहाँ पर आप देख सकतें कि मेरे पास दो देला है तो मैं कोशिश करूँगा कि किसी भी हैंड में उन दोनों को दे पाऊँ ताकि वो मेरा बन जाए तो मेरे पार्टनर ने चला है काले पान की चाल जो की है चोका उसके बाद छक्का चला है सीने मैं यहाँ पर देला दे सकता हूँ दोस्तों लेकिन अगर A ने ऐसे बड़ा पत्ता चल दिया तो वो A का हैंड हुचाएगा और मैं फिर यह गेम नहीं जीत पाऊँगा क्योंकि दोस्तों जीतने के लिए चारो देला पकड़ना जरूरी है तो देखे सत्ता चला है उसने हो सकता है कि उसके पाद सिफ सत्ता ही हो तो अगर मैं देला देता तो शायद मेरा हैंड भी बन जाता लेकिन मैंने रिस्क लेना जरूरी है नहीं समझा तो A का हैंड है मैं C को देता हूँ क्योंकि वो दुनों A की टीम से खेल रहे है इसके बाद A की चाल तो दोस्तों यहाँ पर A ने बाश्या चला है B की बारी है B ने पंजा चल दिया मतलब छोड़ा पत्ता चल दिया है तो दोस्तों यहाँ आप आप देख सकते कि अभी जो सर बन रहा है यहाँ हेंड बन रहा है वो A का बन रहा है वी C की बारी है C ने अठ्ठा चल दिया मतलब कट नहीं है तो अभी बाश्या ही बन रहा है अभी दोस्तों मैं यहाँ पर नहिला चल देता हूँ तो अगर मेरे पास दूसरा कार्ण नहीं होता तो मुझे मजबुरन देहला चलना पड़ता और फिर मैं गेम जीत नहीं पाता तो दोस्तों मैंने यहाँ पर दो हेंड को रिमूव कर दिया है क्योंकि वो इतने खास नहीं थे और यह वीडियो कफे लंबा जा रहा है तो यहाँ पर अभी B की चाल है B ने चला है लालपन का चोक बहुत गलत चाल चल दिया मुझे देहला चलना पड़ेगा यहाँ पर और अभी यह जो हैंड है यह बन रहा है C का अच्छा इधर भी 1 का आया तो इसका मतलब आप समझे है कि A के पास जो है ना वो लालपन खतम हो गया है इसलिए उसने 1 का चला है यह तो फिर वो 1 का नहीं चलता तो अभी हमको 2 चीज़ याद रखना है कि C और A के पास दोनों के पास लालपन खतम हो गया है वो मेरे पास भी खतम हो गया है तो इसका मतलब सारे लालपन किसके पास है मेरे पार्टनर के पास A की चाले A ने 1 का चला इसका मतलब इसके पास इस पेड खतम हो गया है अब B की चाले B जो मेरे पार्टनर है उसने चला है देहला और वो एक कड भी है तुरूब भी है तो यह हेंड हमारा हो गया और इस तरह से हमने एक देहला को पकड़ लिया है तो आप मेरे पार्टनर की चाले मतलब B की चाले उसने चला है चीडी चीडी का दुगगी इदर से इक का आ गया है अब मैं अपने काड देख लेता हूँ मेरे पास चीडी का गुलाम मैं चल देता हूँ तो मैं इसको कड भी कर सकता था अब एक चल लेगा एक ने कर्ट किया है जबकि इन्हें कर्ट करने की जुरूत नहीं थी इन्हीं का हेंड बन रहा था इसका मतलब भी ये है कि एक के पास सारे ही कर्ट है यहाँ पर ये भी एक उब्सरवेशन है ये देखिए अगला भी कर्ट आया या तुरूप आया है इधर गुलाम इधर सत्ता तो ये हमारा ही बन रहा है पर फिर भी मैं को बेगम चलना पड़ेगा लिकि मेरे पास कोई दूसरा कार्ड नहीं है उस कलर का तो अब भी मैं ये स्ट्रेडिजी अपनाऊंगा कि मैं कर्ट चलूँगा और इसके बाद मैं बाश्चा चलूँगा जिससे की दोस्तो जो भी A और C की टीम है उनका जो कट है वो खतम हो जाए ताकि मेरा देहला में चल सकूँ और अगर इनके पास कोई बड़ा पत्ता भी है और वो काले पान का नहीं हो तो वो मेरा ही बनेगा वो हेंड जो होगा तो कि अगर सेम कलर का पत्ता नहीं चलते है और अगर वो तुरूप नहीं है तो उसी का बनता है जिसने पहले चला था तो ये लो तुरूप का बाश्चा पंजा मतलब मेरे पार्टनर के पास अभी सारे तुरूप खतम हो गए है इधर सी के पास भी खतम हो गए मतलब हो सकता है कि अभी एके पास ही सारे हो ये मैंना देहला ओ शिट बेगम तो ये जो हेंडे उनका ही बना है अभी हम देख लेते हैं कि किसने कितने हेंड बनाए हैं और किसके पास कितने देहला है तो मेरे गिंताओं एक दो तीन उसके बाद चार चुकि दोस्तो ये जो गेम है ये पहले ही ड्रॉ हो गया है ये कि दोनों के पास देहला चले गए है और कोई एक चारो देहला जीत नहीं पाया है तो मेरे जो है हेंड है 6 है 1,2,3,4,5,6 इसके अंदर हम एक बाद देहला भी चेक करेंगे तो ये इट का देहला और ये चीडी का देहला ये दो हमने पकड़े है तो यहाँ पर कार्ड को शफल करने की बारी उसकी होगी जिसके हैंड कम बने है तो यहाँ पर आप पोजिट पारड़ी के सेवन बने है और मेरे सिक्स बने है